हेलो, स्वागत है दोस्तों आप सबों का आपके अपने चैनल पर। दोस्तों सीटेट का प्रिपरेशन लगातार जारी है और हम लोग के क्लासेस लगातार चल रहे हैं। दोस्तों आप में से जो भी पहली बार चैनल को विजिट किए हैं वो इसे सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें, क्योंकि लगातार क्लासेस इस पर जारी है। दोस्तों आज का जो क्लास होगा इसमें हम लोग केवल सिर्फ और सिर्फ पैडागोजी क्वेश्चंस को करने वाले हैं, यानी आज हम लोग भरपूर प्रैक्टिस करेंगे शिक्षण शास्त्र का। तो आप लोग तैयार हो जाइए कलम और कॉपी लेकर के, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चंस आपको बिल्कुल नया क्वेश्चन दिखने वाले हैं, उसको आपको नोट डाउन करना है, लिखना है, और मेरा जो व्याख्या होगा, मेरा जो एक्सप्लेनेशन होगा उस क्वेश्चन को लेकर के, उसे भी बड़े बारीकी से लिखना है, क्योंकि आपके एग्जाम में क्वेश्चन जब घुमा के पूछता है तो आप फंस जाते हैं, और अगर आप अच्छी तरह से मेरी व्याख्या को सुन लेंगे तो आपको सवाल को सॉल्व करने में काफी मदद होगी। का-, Siddhartha Education Point का अपना जो है एप्लीकेशन है, जो कि आप प्ले स्टोर से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं, और आप देख सकते हैं कि वहां पर 1500 से ज्यादा प्रैक्टिस सेट अवेलेबल है सीटेट का। जी हाँ दोस्तों, 1500 से ज्यादा, और बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस में, ओनली 349। आपको एक साल तक इसमें जो है पूरा वैलिडिटी मिलने वाला है, और एक साल तक आप सारे क्वेश्चंस को बना सकते हैं, रिवीजन कर सकते हैं। आप सोच सकते हैं 1500 से ज्यादा प्रैक्टिस सेट बहुत ज्यादा होता है, इतना ना किसी किताब में है और ना ही आज तक किसी प्रैक्टिस सेट में आपको देखने मिलेगा। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, और बड़े ईमानदारी से आप बताएं कि इसका उत्तर आप क्या लगा रहे हैं। वीडियो को पॉज करें, इसका उत्तर भेजें ताकि हम जान सकें कि आपकी तैयारी किस दिशा में जा रही है। क्वेश्चन कहता है, खोजपूर्ण प्रश्न विद्यार्थियों को खोज करने में सहायता कर सकते हैं। विभिन्न प्रकार के त्रिभुजों के बारे में समझ बढ़ाने के लिए कई प्रकार के खोजपूर्ण, खोजपूर्ण प्रश्न पूछे जा सकते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा अच्छा खोजपूर्ण प्रश्न नहीं है? ध्यान रखेंगे, ये क्वेश्चन नेगेटिव है। क्या पूछा? कौन सा अच्छा खोजपूर्ण प्रश्न नहीं है। ठीक है, अब आप एज ए शिक्षक आप इसका उत्तर दें, ऑप्शन अच्छा से पढ़िए। पहला कहता है, क्या आप एक ऐसा त्रिभुज बना सकते हैं जो एक समकोण व समद्विबाहु त्रिभुज हो? ध्यान रखेंगे इसमें जो ऑप्शन दोस्तों वो शिक्षक पूछ रहा है किससे, विद्यार्थी से, तो आप उस लिहाजा में से क्वेश्चन पढ़ेंगे। आप क्या आप भुजाएं शब्द का प्रयोग किए बिना एक समकोण त्रिभुज का वर्णन कर सकते हैं? क्या सभी विषमबाहु त्रिभुज न्यूनकोण त्रिभुज भी होते हैं? व्याख्या कीजिए। और चौथा कहता है, क्या आप एक ऐसे त्रिभुज का निर्माण कर सकते हैं जिसमें कोणों का योग 180 डिग्री से अधिक है? तो दोस्तों पूरी ईमानदारी से बताएं कि इस सवाल का उत्तर आप लोग क्या लगा रहे हो। तो दोस्तों जिन भी विद्यार्थियों का उत्तर डी है, ऑप्शन नंबर डी है, वो बिल्कुल ही करेक्ट है।
दोस्तों बाकी जितने भी देखिए आपका ए बी सी जितने भी ऑप्शन है, इन सभी गुणों के आधार पर हम त्रिभुजों की व्याख्या कर सकते हैं और त्रिभुज को बना भी सकते हैं। लेकिन जो चौथा जो व्याख्या दिया गया है कि 180 डिग्री से अधिक, तो दोस्तों हम लोग बचपन से पढ़ते आए हैं कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री ही होता है। अब चाहे वो न्यूनकोण सम न्यूनकोण हो, समकोण हो, अधिक कोण हो, या भुजा के आधार पर आप समबाहु बोले, विषमबाहु बोले, या तो समद्विबाहु बोले, किसी भी तरह का त्रिभुज को बनाएंगे तो उसके कोण का मान 180 ही होगा। तो ये जो व्याख्या दिया गया है चौथा, ये एकदम इलॉजिकल है। इस तरह का तर्कपूर्ण सही क्वेश्चन इस पर नहीं बना जा सकता है। इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी। आई बात समझ में? ठीक है, बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन में। दोस्तों अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर कहता है, एक शिक्षक आकार पढ़ाने के लिए, आकार यानी कि आकृति पढ़ाने के लिए ऐतिहासिक स्थानों के भ्रमण की योजना बना सकता है, क्योंकि मान लीजिए आप एक टीचर हैं और आप चाहते हैं कि भाई हम बच्चों को आकार का ज्ञान दें, त्रिभुज है, वृत्त है, वर्ग है, षटकोण है, ऐसे कई तरह के, ठीक है, वृत्त है, गोला है, तो आप कैसे उसको बताएंगे? कहता है उसने समय रहते अधिकांश पाठ्यक्रम पूरा कर लिया है और उसे अवकाश उपलब्ध कराने की आवश्यकता है। क्या एज ए शिक्षक आपको ये जरूरी है, ये पॉइंट सही लगता है? अगला पढ़िए, गणित की रोजाना की कक्षा के लिए एक अच्छा अवकाश होगा, यानी कि एक ब्रेक हो सकता है, और साथ ही संप्रेषण क्या है, संप्रेषण परक कौशलों में सुधार के लिए एक बेहतर अवसर होगा। दोस्तों भारी भरकम वर्ड देकर के उत्तर नहीं मार दीजिएगा, पूरा पढ़ लीजिएगा। क्षेत्र भ्रमण सीबीएसई द्वारा अनुशंसित किए गए हैं, इसलिए यह अति आवश्यक है। कहता है कि सीबीएसई खुद कहता है कि पढ़ाने के लिए शिक्षकों को क्षेत्र भ्रमण कराना चाहिए विद्यार्थियों को, तो यह अति आवश्यक है। अब देखिए जहां अति आवश्यक आ गया वो एक तरह से क्या है, नेगेटिव है, और यहाँ पॉजिटिव की बात हो रही है। अगला है कि आकार किसी भी वास्तुकला का एक अभिन्न हिस्सा होते हैं और इस तरह से इस तरह के भ्रमण सभी विषयों के आपसी संबंध को बढ़ावा देते हैं। दोस्तों देखिए इसका आंसर आंसर क्या होना चाहिए, आप पहले लगा लीजिए उत्तर। तो दोस्तों इसका उत्तर होना चाहिए ऑप्शन नंबर डी। बोलिए क्यों? क्योंकि जब आप गणित पढ़ा रहे हैं, अब मान लीजिए आप किसी जगह पे घुमाने ले गए बच्चों को, जैसे मान लीजिए कि आप उड़ीसा ले आते हैं, वहाँ का जो कोणार्क मंदिर है, सूर्य मंदिर है, उसको आप दिखा रहे हैं, तो वहाँ बहुत सारी आकृति है जिसको आप, आप उसको दिखा करके बोल रहे हैं कि देखिए ये वृत्त जैसा आकृति आपको दिख रहा है, ये गोला जैसा आकृति आपको दिख रहा है, ये आयताकार जैसा आकृति दिख रहा है, ये त्रिभुजाकार आकार में है, है कि नहीं? कुछ कुछ आप बेलनाकार आकृति में दिखा रहे हैं, कुछ शंकुआकार आकृति में दिखा रहे हैं। तो आप बच्चों को ये बताना चाह रहे हैं कि वास्तुकला का जो क्षेत्र है, जो कि सामाजिक विज्ञान का एक अंग है, तो सामाजिक विज्ञान भी कहीं ना कहीं क्या है, गणित से जुड़ा हुआ है। तो इस बात का प्रमाण आप दे पाते हैं बच्चों को कि भाई गणित पढ़ने से हम केवल गणित का ही ज्ञान नहीं, अन्य विषयों का भी ज्ञान बड़े आसानी से हम लोग हासिल कर सकते हैं। ठीक है, तो गणित के इस तरह के पढ़ाने के तरीके से हम गणित का संबंध अन्य विषयों के साथ भली भांति और बड़े आसानी से जोड़ पाते हैं। तो इसका शुद्ध आंसर क्या होगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर डी। आप लोग कमेंट करते चले जाएं कि आप लोग का उत्तर सही हो रहा है कि नहीं, ठीक है, कोई दगाबाजी नहीं। आप जितने भी लोग पढ़ रहे हैं बहुत ही ईमानदारी से पढ़िए, क्योंकि अब तक आप लोग सारे सेशन में बहुत अच्छा कर रहे हैं। आप लोग अच्छा कमेंट भी करते हैं, कमेंट पढ़ के बहुत ही अच्छा भी लगता है कि भाई आप लोग अच्छा रिस्पॉन्स कर रहे हैं। दोस्तों आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर दोस्तों कहता है रूना, रूना से तीन सौ चौवन में नवासी एटी नाइन जोड़ने के लिए कहा जाता है, वह इसे इस प्रकार जोड़ती है। आप देख रहे हैं सवाल में जोड़ा गया है, उसकी समस्या क्या है। अब ए, अब एज ए शिक्षक, एक शिक्षक होने के नाते आप इसके जोड़ के प्रक्रिया को देखिए और समझिए कि इस बालक में क्या समस्या है, इस लड़की में क्या समस्या है। पहला कहता है कि रूना ने संख्याओं को लापरवाही से लिखा है। देखिए लापरवाही या फिर ध्यान न देना, इस तरह की बातें किसी भी ऑप्शन में आए दोस्तों उसको पहले काट देना, क्योंकि इस तरह की बातें पढ़ाई में होनी ही नहीं चाहिए। लापरवाही इसका मतलब कि एज ए शिक्षक आप खुद फेल्योर हैं। अगर आपका बच्चा लापरवाही कर रहा है इसका मतलब है कि आप जो ज्ञान देना चाह रहे हैं वो आप बच्चों तक पहुंचा ही नहीं पा रहे हैं। कोई बच्चा अगर यदि अच्छा से पढ़ने में मन लग जाता है उसका, या अगर वो रुचि दिखा पाता है तो उसको उसमें लापरवाही करने की कोई बात ही नहीं होगी। तो एज ए शिक्षक आप बिल्कुल भी ये ऑप्शन नहीं चुनेंगे, ठीक है। आगे देखिए, उसके काम में सटीकता की कमी है संख्याओं को स्तंभों में लिखते समय। तीसरा ऑप्शन है कि रूना को आधारभूत संख्या संबंधी तथ्यों को समझने की समस्या है। और चौथा कहता है कि रूना दृश्यात्मक प्रक्रिया नहीं कर सकती है। भाई वो देख करके वो लिख ले रही है, तो दृश्यात्मक तो खैर इसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं है, ऑप्शन डी नंबर चार काट दो इसको। दोस्तों देखिए आप इसमें बी में देखिए, उसके काम में सटीकता की कमी है, यानी कहीं ना कहीं यहाँ पर लेखन प्रक्रिया में उसको गलती, यानी कि प्रोसेस प्रक्रिया में गलती कर रही है, क्योंकि देखिए साफ साफ लिखा है कि संख्याओं को स्तंभों में लिखते समय। दोस्तों जब ये तीन सौ चौवन को नवासी से ये जोड़ रही थी तो आप यहाँ देख सकते हैं कि इसमें गलती क्या हो रहा है कि जोड़ते समय वो क्या कर रही है कि इसमें वो स्थानीय मान को सही ढंग से सेट नहीं कर पा रही है, ठीक है, जिस कारण से क्या हो पा रहा है कि उसका जो है गलत जो है व्याख्या उसके सामने आ रहा है। वो इन दोनों को जोड़ती है, इन दोनों को जोड़ती है, फिर इन दोनों को जोड़ करके वो लिख देती है, तो वो समझ नहीं पाती है कि दहाई अंक का जो संख्या है वो सैकड़ा में किस प्रकार से जुटेगा, तो उसको स्तंभों का ज्ञान सही ढंग से लिखने का नहीं है। तो इसका सही उत्तर होना चाहिए ऑप्शन नंबर बी। कितने लोगों का सही हुआ बताइए, ठीक है।
दोस्तों हम लोग बहुत जल्द तेरह हज़ार सब्सक्राइबर तक पहुंचने वाले हैं। आप लोगों का भरपूर सहयोग मिल रहा है और आप लोग बहुत ही अच्छी तरह से चैनल को सपोर्ट भी करते हैं और आप हम लोग के काम को, हम लोग की मेहनत को आप सराहते भी हैं। तो आप कोशिश करिए कि जल्द से जल्द मेरा तेरह हज़ार पूरा हो जाए, थोड़ा सपोर्ट कर दीजिए, ठीक है। बढ़ते हैं आगे अगला क्वेश्चन में। कहता है माप की अवधारणा। दोस्तों माप मतलब क्या हो गया, मेजरमेंट, ठीक है। माप की अवधारणा विकसित करने हेतु अपनाए गए निम्नलिखित कार्यों को क्रम से लगाइए। यानी एक शिक्षक होने के नाते आप किसी बालक में माप की अवधारणा को आप सिखाना चाहते हैं, तो माप की अवधारणा सिखाते समय कौन-कौन सा स्टेप आप किस तरह से उठाएंगे ये बताना है आपको। पहला कहता है कि शिक्षार्थी लंबाई मापने के लिए मानक इकाइयों का प्रयोग करते हैं। शिक्षार्थी लंबाई मापने के लिए अमानक इकाइयों का प्रयोग करते हैं। तीसरा कहता है कि शिक्षार्थी सरल अवलोकन द्वारा वस्तुओं को सत्यापित करते हैं। चौथा, शिक्षार्थी मीट्री यानी मैट्रिक इकाइयों के बीच के संबंध को समझते हैं, ठीक है। अब देखिए जब भी आपको कोई सवाल आए दोस्तों, चाहे वो माप से हो, भिन्न से हो या किसी भी टॉपिक से हो, एक बात मेरा आप एकदम गांठ बांध लीजिए, जितने भी आप स्टूडेंट देख लें, ये टेक्निक आपको बेहतरीन सिखा रहे हैं, इसको आप ध्यान समझिएगा। अगर कोई भी टॉपिक पढ़ाने के लिए बोला जाए और उसके दिए गए क्रम कार्य को स्टेप बाय स्टेप लिखने के लिए बोला जाए, तो सबसे पहले आप उस स्टेप को चुनेंगे जिसमें किसी भी नियम कानून, किसी भी क्या बोलते हैं एकदम परफेक्ट किसी रूल्स या किसी नियम की चर्चा ना हो, जो कि बालक के सामान्य जीवन से जुड़ा हुआ स्टेप हो, सबसे पहले आप उसी को लेंगे। आप देखिए ऑप्शन नंबर दो, देखिए बी जो दिया है, बी नंबर स्टेप, शिक्षार्थी लंबाई मापने की के लिए अमानक इकाई, यानी अपने हिसाब से कि जो है वो हाथ के बित्ता से नाप लिया, एक हाथ नाप लिया, अंगुली से माप ले रहा है, पैर से माप ले रहा है चल करके, है ना, किसी भी सूता से माप ले रहा है, बांस से माप ले रहा है, लकड़ी से माप ले रहा है, तो वो सब क्या है, अमानक इकाई है, जो कि उसके आसपास हमेशा मौजूद है और उससे वो काम कर ले रहा है। आप लोग भी देखते हो कि अगर मान लीजिए कोई आपको कोई सामान बनवाना है, कोई खिड़की बनवाना है, तुरंत नहीं मिला कुछ मान लीजिए मापने के लिए, आपके घर में नहीं है फीता, तो आप क्या किए, रस्सी से ही माप लिए और वो रस्सी जाकर के क्या किए, वहां बढ़ई को दिखा दिए भाई कि इतना लंबा चौड़ा बनेगा, काम होता है कि नहीं, तो वो अमानक इकाई है। तो सबसे पहला देखिए इसका होगा दो नंबर। अब अब जब आप कूट देख रहे होंगे तो कूट में ए बी सी डी में से केवल बी में दो से शुरुआत की गई है, तो इसका उत्तर तो यहीं पे मिल गया, बी नंबर खत्म। बाकी कौन सा होगा देखिए, दो के बाद एक होगा, फिर तीन होगा, फिर चार होगा। तो इस तरह से जब आपके एग्जाम में कूट वाला सवाल आता है ना, तो आप बड़े ध्यान से पहले कूट को भी समझिए कि कूट किस प्रकार से दिया गया है, क्या सबकी शुरुआत अलग-अलग स्टेप से किया गया है। देखिए किसी में एक से, किसी में दो से, किसी में तीन से, किसी में चार से। केवल ये पता कर लीजिए कि सबसे पहले क्या करना है, ऑप्शन छट गया, कहीं को दिक्कत होना चाहिए। ओके दोस्तों, दोस्तों अब लेते हैं अगला सवाल। देखिए कहता है कक्षा एक के विद्यार्थियों को 20 तक की गिनती के लिए खाली स्थान भरने का कार्य दिया गया है। इस कार्य के लिए मापन का निर्देश क्या होना चाहिए, यानी किस प्रकार से आप रखेंगे कि वो जो है बच्चे उसको अच्छे से भर सकते हैं। विद्यार्थी के लिए क्या कार्य है? पहला कहता है 20 तक की संख्याओं में खाली स्थान को भर सकते हैं विद्यार्थी, बिना किसी गलती के 20 तक गिनती हुए सब सॉरी गिनते हुए गिनती तो समय होगा गिनते हुए सभी अंकों को भर सकते हैं, 20 तक सभी संख्याओं को लिख सकते हैं, सभी खाली स्थानों में संख्याएं भर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे थोड़ा सा गौर से पढ़ने की बात है क्वेश्चंस को। क्या कहता है कि इस कार्य के लिए मापन का निर्देश क्या होना चाहिए, यानी एक बच्चा को आप 20 तक की गिनती सिखा दिए हैं, अब आप चाहते हैं कि वो बच्चा सीखा कि नहीं, इसका आपको मापन करना है, तो कैसे मापेंगे? तो भाई वो जो गिनती करेगा ना, जब वो भरेगा 1 से 20 तक, तो 1 से 20 तक भरने के क्रम में वो अच्छे से उसको पढ़ भी ले और उसको लिख भी ले, बढ़िया से भर भी ले। तो उस प्रकार से देखिए दोस्तों ऑप्शन नंबर बी दिया गया है, बिना किसी गलती के 20 तक गिनते गिनते हुए सभी अंकों को भर सकते हैं, यानी तब उसको अच्छे से अंकों का ज्ञान हो चुका है। आई बात समझ में? आप लोगों का क्या उत्तर था? ठीक है, सही सही कमेंट कीजिएगा, गलती नहीं। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, अगला कहता है कि गणित करने की युक्ति के रूप में सवाल हल करना में शामिल क्या है। अगर गणित के किसी प्रश्न को आप हल कर रहे हैं तो उसमें कौन सी युक्ति शामिल है वो बताना है आपको। व्यापक अभ्यास, क्या बहुत ज्यादा अभ्यास करने के बाद ही सवाल को सॉल्व कर सकते हैं? जरा सोचिए ध्यान से। हल पर पहुंचने के लिए संकेतों का प्रयोग, क्या हल पर पहुंचने के लिए केवल संकेतों का ही प्रयोग संभव है? तो संकेतों का प्रयोग बस एक उसमें एक स्टेप है, लेकिन केवल संकेतों से ही नहीं हो सकता। कहता है क्रियाकलाप आधारित उपागम, उपागम मतलब दोस्तों प्रोसेस। डी कहता है अनुमान लगाना। ये एक चीज ध्यान रखिएगा कि मैथ्स में अनुमान लगाने की क्षमता बच्चों के अंदर होनी तो चाहिए, लेकिन अनुमान लगाने से आप निष्कर्ष तक नहीं पहुंच सकते। ठीक है, अनुमान लगाने से आपको ये कम से कम कॉन्फिडेंस अंदर में आ जाएगा कि भाई हम सवाल को किस तरह से बना सकते हैं, लेकिन अनुमान लगाने से आप सही निष्कर्ष तक नहीं पहुंच सकते। ठीक है, तो इसका सही उत्तर क्या दोस्तों, क्या मुझे बताओ? क्रियाकलाप आधारित उपागम, यानी सारे प्रोसेस, सूत्र लगाना, अवधारणा लगाना, सारे कैलकुलेशन करना, उसके बाद आप निष्कर्ष तक पहुंच पाते हैं। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी। आई बात समझ में? ठीक है, आइए दोस्तों अगले क्वेश्चन पढ़ते हैं। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन कहता है, एक अध्यापक ने विद्यार्थियों से गणितीय मकड़ी के रूप में और मकड़ी के रूप वाले प्रश्नों को हल करने के लिए कहा, इस गतिविधि का मुख्य उद्देश्य क्या है? अब देखिए यहाँ एक चीज ध्यान रखिए, गणितीय मकड़ी के रूप में या रूप वाले प्रश्नों को हल करने के लिए, कभी कभी हम लोग सवाल पढ़ते हैं मकड़ी वाला, घर वाला, अलग अलग बॉक्स वाला, है ना, पजल वाला, हर तरह क्वेश्चन पढ़ते हैं। आप में से कई लोग ऐसे होंगे जो कि पेपर में जो आता है पजल उसको हर बार सॉल्व करते होंगे, नहीं, और खूब मजा आता है, या तो अभी करते हैं या तो हम लोग बचपन में कर चुके हैं। तो अब इसका देखिए कहता है कि इसका उद्देश्य क्या बताना है आपको। कहता है एक दी गई संख्या के गुणनखंड बनाने की अवधारणा को बल देना, विद्यार्थियों का संकलनात्मक मूल्यांकन करना, उनकी गणितीय कक्षा को आनंददायक बनाना, और डी कहता है विद्यार्थियों की गुना की क्रमचयी विशेषताओं को समझने में सहायता करना। एक बात ध्यान रखिए दोस्तों कि गणितीय मकड़ी का जो प्रोसेस है, गणितीय मकड़ी के तरह से सवाल को सॉल्व करते हैं, उसमें हम लोग गुणनखंड का गुणनखंड का जो है ज्ञान प्राप्त करते हैं। ये चीज ध्यान रखिएगा, ये भी कभी क्वेश्चन आपसे बन सकता है। लेकिन इसका जो उत्तर सही होगा वो होगा गणितीय गणितीय कक्षा को आनंददायक बनाना। क्योंकि देखिए गणितीय जो तरीका है वो कहता है कि आप गणित के किसी प्रश्न को पहेली के हिसाब से, किसी भी मकड़ी का प्रोसेस से, या फिर किसी अलग अलग जो है पजल के हिसाब से, कहानी के हिसाब से आप अगर बच्चों के सामने परोसते हैं तो बच्चा बहुत ही आनंददायक हिसाब से उस चीज़ को सीखने का प्रयास करता है। तो इसका सही उत्तर उसमें क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। अब दोस्तों देखिए आपके सामने जो क्वेश्चन है बहुत ही लंबा चौड़ा क्वेश्चन दिख रहा होगा आपको। क्वेश्चन देख करके डरिएगा नहीं, बहुत ही सरल क्वेश्चन रहता है, क्वेश्चन देख कर डरना नहीं है। क्वेश्चन कहता है कि विकास 56 यानी छप्पन विद्यार्थियों की कक्षा को गणित पढ़ाता है, उसका यह विश्वास है कि यदि परीक्षा के तुरंत बाद प्रतिपुष्टि यानी फीडबैक, नहीं बोलते आप अपना फीडबैक दी जाए तो वह प्रभावशाली होती है। वह 10 अंकों की एक छोटी कक्षा परीक्षा यानी क्लास टेस्ट का आयोजन करता है। प्रभावी तरीके से प्रतिपुष्टि फीडबैक देने का सबसे अच्छा तरीका क्या है? एक विद्या एक टीचर है जिसके पास छप्पन स्टूडेंट है, छप्पन फिफ्टी सिक्स, तो वो कहता है कि देखिए पढ़ाने का सही तरीका क्या है कि जब आप सिखा लेते हैं तो उसका फीडबैक सही तरीके से आना चाहिए, ठीक है। उसके लिए क्या किया उसने, दस अंक वाला एक क्लास टेस्ट अरेंज कर दिया। अब कहता है कि इसका जो है <clears throat> अच्छा तरीका क्या होना चाहिए फीडबैक देने का, कि क्या नंबर बता देना चाहिए, कॉपी कैसे जांच करना चाहिए, क्या करना चाहिए, वही अब उसने आपको पूछा जा रहा है। पहला कहता है विद्यार्थियों को एक दूसरे के उत्तर की जांच करने दे दें। तो भाई ये तो वही हुआ कि जो है चोर को ही क्या बोलते हैं, चोरी का इन्वेस्टिगेशन करने दे देना। नहीं, आप अगर विद्यार्थी हैं, अगर आप ही परीक्षा को लिखे हैं और आप ही को कॉपी जांच करने दिया जाए तो सो, सो आप क्या करोगे, जान के नंबर भी आप बढ़ा सकते हैं ना, तो ये सही नहीं होगा। वह प्रत्येक सवाल के हल को बोर्ड पर समझाए और विद्यार्थियों से कहे कि वे स्वयं अपने उत्तरों की जांच करें।
आप ये बताओ कि यहाँ पर आधा तो ठीक है कि आप सारे प्रश्नों को बोर्ड पर समझा सकते हैं, ये पॉजिटिव तो है, लेकिन उसके आधार पर बच्चे क्या करें कि अपने उत्तर की जांच करें, तो शायद ये सब बच्चों में वो क्षमता नहीं है कि वो सभी उत्तर को जांच कर लेंगे। ठीक है, आकलन करने की क्षमता बच्चों में अभी स्वयं आकलन करने की क्षमता उतनी डेवलप नहीं हुई होती है प्राथमिक कक्षाओं बच्चों में। अगला कहता है वह पूरी कक्षा के लिए चर्चा का आयोजन कर सकता है कि वे किन तरीकों से अपने उत्तर पर पहुंचे और सही उत्तर पर पहुंचने की प्रभावी युक्ति कौन सी होगी। ये पॉजिटिव लग रहा है। चौथा कहता है कि वह यादृच्छिक रूप से किसी भी एक कॉपी का, देखिए दोस्तों यादृच्छिक माने होता है कि पर्सनली या इंडिविजुअल कोई भी एक, किसी भी एक कॉपी का चयन करे और बोर्ड की सहायता से उस कॉपी में उत्तर प्राप्त करने की विधि पर चर्चा करें। देखिए जब आप कोई एग्जाम लेते हैं और जब बोर्ड पे क्वेश्चन बनवाते हैं, जैसे देखिए अभी हम क्वेश्चन बनवा रहे हैं, तो क्वेश्चन बनवाते क्रम में क्या हो रहा है कि अगर आप इसमें भाग नहीं ले रहे बढ़िया से, अगर आप भी संग संग मन में मन नहीं उत्तर कर रहे हैं, घर में बैठ के लिख रहे हैं, तो ये सेशन अभी आपके लिए क्या व्यर्थ हो जाएगा। उसी प्रकार से जब एक टेस्ट लेते हैं आप एक शिक्षक के नाते, तो वहां पर बोर्ड पे बनाने से बढ़िया क्या है कि आप बच्चों के बीच में ही बीच में ही शामिल होकर के उसमें एक वाद विवाद या आपस में बातचीत करने का एक माहौल बनाइए, जिससे क्या होगा कि अलग-अलग लोगों का जो जो मानसिक लेवल है, कोई अगर इस बालक के पास अगर इस प्रश्न का अच्छा उत्तर है तो वो उसको एक्सप्लेन करेगा और वो सामने वाले को भी समझ में आएगा अच्छी तरह से, है ना। तो ये सही तरीका होता है फीडबैक के लिए, ताकि हम देखें कि कौन बच्चा अच्छा से समझ गया है, कौन अपनी बातों को अच्छा से एक्सप्रेस करके बता दे रहा है। तो ये सब चीज़ें उसमें विकास और अच्छा से हो सकता है। तो इसका सही ऑप्शन दोस्तों होगा ऑप्शन नंबर सी। आप लोग क्या लगाए थे उत्तर? ठीक है दोस्तों, देखिए अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट क्या देखिए आपके सामने है क्वेश्चन। देखिए ये थोड़ा सा, ये भी थोड़ा सा लंबा क्वेश्चन है, लेकिन बहुत ही आसान क्वेश्चन है। कहता नीति कक्षा तीन में पढ़ती है, वह एक सामान्य बालिका दिखाई देती है, लेकिन गणित में उसे गंभीर समस्या है। उसकी कक्षा में दूसरे बच्चे जोड़ घटाव गुना भाग की जैसी समस्याओं को हल कर सकते हैं, जबकि वह अभी भी गिनती करने में कठिनाई महसूस करती है और सिंपल जोड़, साधारण सा कोई जोड़ है तीन प्लस दो भी उसके लिए कठिन कार्य है। इस अधिगम असामान्यता को क्या कहा जाता है? तो दोस्तों देखिए अधिगम असमस्या सॉरी असमानता दोस्तों क्या हो जाएगा यहाँ पर कि उसको बढ़ने में कोई एक समस्या है जिसको एक तरह से आप विकार कह सकते हैं, प्रॉब्लम कह सकते हैं, बीमारी एक तरह से कह सकते हैं। बीमारी का टर्म आप नहीं रखेंगे, इस तरह से उसको क्या बोलेंगे, प्रॉब्लम कह सकते हैं एक तरह से, जो उसको थोड़ा सा समस्या में डाल रहा है। तो आप एक चीज ध्यान रखेंगे केवल कि गणित से संबंधित कोई भी समस्या अगर किसी को आ रहा है लिखने में, जोड़ घटाव करने में, सब समझने में, तो उसके अंदर केवल एक ही समस्या होगा, वो होगा डिसकैलकुलिया। देखिए आपके ऑप्शन में होगा डिसकैलकुलिया। और इस सवाल से हम लोगों को एक पिक्चर को याद करना चाहिए, तारे जमीन पर।
क्या जबरदस्त मूवी है ना, तारे जमीन पर। आप सभी को, ये मेरा पर्सनली आपको रिकमेंडेशन है कि आप सभी कोई जब भी समय मिले, आपको मौका मिले, तारे जमीन पर जरूर देखें। और तारे जमीन पर को आप पूरे मूवी को आप इस रूप में ना देखें कि उसको एंजॉय करने के मूड में, आप खाली ये देखिए कि उस बच्चे के पूरे जीवन शैली जो बदलाव होता है, जो समस्या होती, जो बदलाव होता है, उस बदलाव के पीछे जो शिक्षक होते हैं वो शिक्षक किस तरह से कार्य करते हैं और अन्य शिक्षक उसके समस्याओं को लेकर किस प्रकार से रिएक्ट करते हैं। तो आपको समझ में आएगा कि इस पिक्चर से हम काफ़ी कुछ समस्याओं को सॉल्व करने का सीख सकते हैं एज ए टीचर। ठीक है, बहुत ही बेहतरीन मूवी बनाया गया है। अब दोस्तों देखिए आपके सामने अगला प्रश्न है, कहता है भिन्नों की अवधारणा से परिचित। दोस्तों अवधारणा मतलब हो गया आपका कॉन्सेप्ट, भिन्न दोस्तों क्या हो गया फ्रैक्शन। परिचित करने के लिए शिक्षक डैश से शुरुआत कर सकता है। आपको मैंने पहले ही कहा था कि कोई भी चैप्टर की शुरुआत करनी है तो आप किससे शुरू करेंगे, किस स्टेप से शुरू करेंगे, ताकि वह बालक के सामान्य जीवन से जुड़ा हुआ हो। देखिए अगर इसमें सारे ऑप्शन को आप पढ़ते हैं, क्या पहला कहता है विभिन्न भिन्नों में अंश और हर की पहचान करना, तो भाई अभी वो भिन्न ही नहीं जानता तो अंश और हर कहाँ समझेगा। अगला है संख्या रेखा पर भिन्न का पता लगाना, ये तो और भी कठिन हो जाएगा। ए बटा बी के रूप में लिखना, देखिए अभी वो भिन्न को समझा ही नहीं है तो उसका प्रतिरूप कैसे होगा, उसका सांकेतिक रूप कैसा होगा, ये तो बता पाना अभी बच्चे के लिए बड़ा मुश्किल होगा। उसके आसपास की वस्तुओं में भिन्न भिन्न भागों की पहचान करना, ये आप करा सकते हैं। ये एक तरह से क्या कहते हैं सही मेथड है। देखिए कैसे, देखिए अभी देखो तो देखिए पिज्जा का दौर है, सब कुछ जानते हैं, पिज्जा खाना खाना सब कुछ पिज्जा को पहचान रहे हैं, जान रहे हैं। अब मान लीजिए आप ऐसा एग्जाम्पल दे सकते हो कि देखो बालकों, देखो बच्चों, आप लोग जो है कहीं मान लो कुछ एक पिज्जा खाने गए या सिंपल लो भाई एक सेब खाने गए और उस सेब का चार टुकड़ा किया गया, आप लोग चार दोस्त थे, उसमें से आप में से किसी एक को एक टुकड़ा मिला, तो भाई पूरा हिस्सा कितना था चार, तो आपको कितना मिला बताओ भाई, तो आपको मिला एक। तो आप उसी को कह सकते हैं कि यही एक भिन्न का क्या कहते हैं एक तरह से रूपांतरण है, लिख लिखने का तरीका है कि हम जो प्राप्त करते हैं उसको ऊपर लिखते हैं और जो पूर्ण भाग होता है, पूरा हिस्सा होता है नीचे लिखते हैं। यानी आपको कितना हिस्सा मिला आप उसी से पूछ सकते हैं कि बताओ बाबू कितना हिस्सा मिला, बोलेगा भाई हमको एक हिस्सा मिला। तो पूरा कितना हिस्सा था, तो आप लोग चार हिस्सा था, तो भाई इसका भिन्न रूप में कैसे लिखोगे, तो एक बटा चार लिखेंगे, क्योंकि एक मिला कितना में से, चार में से। इस तरह से आप बच्चों को भिन्न का अवधारणा अच्छे से समझा सकते हैं। ओके दोस्तों, दोस्तों देखिए आपके सामने एक और फिर लंबा क्वेश्चन है, ठीक है। आज बहुत अच्छा अच्छा क्वेश्चन आपको देखने मिलेगा और बहुत ही लंबा लंबा सवाल। तो दोस्तों अगर आपको सेशन को शेयर करना हो तो आप जरूर शेयर करें। अगर आपको अच्छा लगा दोस्तों तो कमेंट जरूर करिए और लाइक भी करिए, क्योंकि ये मेरे लिए एक तरह से मोटिवेशन का काम करता था कि आपके लिए हम कुछ कर सकें और आपको हेल्प करने का हम प्रयास कर सकें। तो दोस्तों क्वेश्चन कहता है एनसीएफ की दो मान्यताएं, सभी विद्यार्थी गणित सीख सकते हैं और सभी विद्यार्थियों को गणित सीखने की जरूरत है, को निम्नलिखित में से किसके द्वारा प्राप्त किया जा सकता है। यानी ये जो दो मान्यता है, जो अवधारणाएं हैं दो, ये एनसीएफ के द्वारा कि सभी विद्यार्थी गणित सीख सकते हैं और सभी विद्यार्थी को गणित सीखने की आवश्यकता है, जरूरत है, इसको कैसे पूरा करेंगे आप, ऑप्शन को ढूंढना है आपको। कहता है सभी प्रकार के विद्यार्थियों को पढ़ाने और उनकी योग्यताओं के अनुसार उसका मूल्यांकन करने के लिए अध्यापकों को प्रशिक्षण प्रदान करना ताकि कोई विद्यार्थी अनुत्तीर्ण न हो। दोस्तों एक बात आप ध्यान रखेंगे कि अगर यदि कोई शिक्षक है तो वो 100 में से 100 विद्यार्थियों को पास तो खैर नहीं करा सकता है, क्योंकि समझ का स्तर हर, हर एक बालक का अलग अलग होता है। अगर 30 विद्यार्थी है, 30 में से अगर एक दो फेल होता है तो आप टीचर को ब्लेम नहीं कर सकते हैं। तो ये जो है एकदम एकदम क्या है, बहुत ही हार्श, एकदम बहुत ही नेगेटिव पॉइंट बोला जा रहा है एक तरह से कि एक भी बच्चा अनुत्तीर्ण ना हो सके, ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। आप बहुत ज़्यादा सुनते हैं कि हंड्रेड परसेंट रिजल्ट, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। हंड्रेड परसेंट रिजल्ट लिख देना ये जो है संभव नहीं है एक तरह से। अगला दोस्तों क्या कहते हैं, यह सुनिश्चित करके कि सभी विद्यार्थियों के पास चाहे उनकी पृष्ठभूमि यानी उसका जो बैकग्राउंड है और योग्यताएं जो भी हों, एक ऐसे वातावरण में सामान्य मूल्य पाठ्यक्रम का अध्ययन करने का अवसर हो जो उनकी पूर्ण क्षमता का विकास करने में सहायक है। ये बहुत अच्छी बात कहा गया है कि एक शिक्षक होने के नाते एक ऐसा माहौल आप क्रिएट करिए कि बच्चा किसी भी फैमिली से बिलोंग करता हो, किसी भी पृष्ठभूमि से आता हो, योग्यता उसकी जो भी हो, क्योंकि मानसिक क्षमता तो सबके पास है ना, योग्यता उसकी जो भी हो, आप एक ऐसा माहौल क्रिएट करिए कि सब बालक उसमें गणित सीख सकने का प्रयास कर सके और सीखे उसमें। दोस्तों नेक्स्ट कहता है कि कमजोर विद्यार्थियों को अतिरिक्त कक्षाओं के माध्यम से, तो ये तो वैसे भी खत्म हो गया। लड़कों लड़कियों होशियारों होशियार और कमजोर बच्चों के लिए अलग अलग प्रकार का पाठ्यक्रम उपलब्ध करा दीजिए। तो फिर समावेशी शिक्षा का क्या मतलब हो जाएगा? अगर आप कमजोर बालक को अलग से ध्यान दे रहे हैं, होशियार लोगों के लिए अलग पाठ्यक्रम बना रहे हैं, तो फिर जो एनसीएफ जो जिसकी पूरा वकालत करता है और एनसीईआरटी जो वकालत करता है समावेशी शिक्षा का, उसका तो महत्व ही खत्म हो जाएगा, नहीं? तो इस तरह से क्या होना चाहिए कि यहाँ पर सही उत्तर होना चाहिए ऑप्शन नंबर बी होना चाहिए। आइए दोस्तों बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे।
दोस्तों अगला क्वेश्चन कहता है कि भिन्नों का योग पढ़ाते समय शिक्षक को नीचे दी गई एक त्रुटि ज्ञात हुई। त्रुटि मतलब क्या, गलती ज्ञात हुआ। इस स्थिति में शिक्षक को उपचारात्मक कार्य के रूप में क्या करना चाहिए? दोस्तों उपचार मतलब क्या हो गया कि आप उसका इलाज कैसे करेंगे, है ना। देखिए आप में से या हम में से किसी जब कोई समस्या होता है तो हम लोग सबसे पहले कहाँ आते हैं, टेस्ट करवाते हैं, blood test, urine test, x ray, MRI, जो जो होता है जिसके लिए जो भी करने के लिए बोले वो करता है। तो दोस्तों उसी को बोलते हैं निदान केंद्र, और उसको यहाँ क्या बोलते हैं, निदानात्मक शिक्षण। पहले पता लगाइए, और आपको जब पता चल गया कि यहाँ पर जोड़ करने में दिक्कत हो रहा है तो आप उसके बाद क्या करेंगे कि उसका सही उपचार हो, यानी आप उसको सही ट्रीटमेंट क्या देंगे। तो आप एज ए शिक्षक ही नहीं, आप एक डॉक्टर हैं विद्यार्थी के जीवन के लिए। अगला कहता है, उसमें ऑप्शन कहता है कि बच्ची से कहें कि वह अधिक से अधिक अभ्यास करे। अब आप बताइए कि मान लीजिए आपको कहा जाए कि भाई आप जो है यहाँ से लंदन जाइए और आपको पते नहीं कि लंदन जाना कैसे है, आ, आप बोले कि जाइए, आज फिर नहीं जा पाया, घूम के आ गया, कल बोल रहे फिर जाइए, फिर वो जा रहा है फिर घूम के आ रहा है, फिर बोले कि नहीं फिर जाइए, तो ये तो मूर्खता ना हुआ, उसको रास्ता पते नहीं है। तो जब, जब तक बालक को या बच्चे को ये पता नहीं होगा कि जुड़ना कैसे है, तब तक आप उसको कितना भी अभ्यास करने के लिए बोले वो सही नहीं होगा। अगला है, इसमें अधिक हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए क्योंकि बच्ची जैसे ही बड़ी होगी वह समझ जाएगी। अब देखिए ये मूर्खतापूर्ण ऑप्शन है, नहीं। अब मान लीजिए जब समस्या हो रही है उस समय आप उसमें कुछ भी नहीं कर रहे हैं, बोल रहे हैं जब बड़ा होगा तो देख लेंगे। अब मान लीजिए आपको इसमें देखिए एग्जाम्पल देते हैं एक, मान लेते हैं कि आपका बाल झड़ना शुरू हो रहा है, ध्यान से सुनना, आप में से किसी को समस्या में भी आपको होगा भी तो दिल पर नहीं लीजिएगा, ठीक है। मान लीजिए किसी का बाल झड़ना शुरू हो रहा है और आप उसको नजरअंदाज कर दे रहे हैं, अरे ठीक है समय आगे बढ़ेगा फिर ठीक हो जाएगा, झड़ते झड़ते पूरा एकदम रेगिस्तान बन गया, सफाचट हो गया पूरा। तो बताओ तो उस समय आप फिर क्या करने वाले हो, उस समय आपका उपाय का क्या मतलब बनता है जब आपका तो सब कुछ खत्म हो गया तो। इसलिए जब, जब समस्या आती है, जब समस्या आप देख लेते हैं, निदान सॉरी उपचार उसी समय होना चाहिए। तो ये बेवकूफ़ी वाला है। कहता प्रत्येक भिन्न के परिणाम को समझने में बच्चे की सहायता करें। देखिए परिणाम समझने में नहीं, पहले परिणाम उसको निकलवाने के लिए आपको प्रयास करवाना होगा। यानी यहाँ बच्चे को एक बटा दो जोड़ एक बटा तीन को जब दो बटा तीन कर दी है, इसका प्रोसेस ही नहीं पता है कि इसको जोड़ना कैसे है। तो यहाँ ऑप्शन होगा एलसीएम की अवधारणा को समझने में बच्चों, बच्चे की सहायता करिए, यानी बच्चे की सहायता करिए, क्योंकि one by two plus one by three में इसलिए वो गलती की क्योंकि उसको एलसीएम का तरीका पता नहीं कि कैसे जोड़ना है भिन्न में। आ रहा बात समझ में? ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में।
अब दोस्तों देखिए आपके सामने है कक्षा पाँच के एक विद्यार्थी को दी गई एक शब्द संबंधी समस्या, यानी वर्ड प्रॉब्लम दिया गया है। बीस तारे हैं, उनमें से एक बटा चार लाल है, तो कितने तारे लाल हैं और कितने लाल नहीं हैं, ये क्वेश्चन पूछा गया। अब विद्यार्थी ने उत्तर दिया कि पाँच और पंद्रह, डायरेक्ट बोल दिया पाँच और पंद्रह, तो उत्तर तो बिल्कुल सही है। आप देख रहे हैं कि उत्तर बिल्कुल क्या है दोस्तों, सही है उत्तर, लेकिन अध्यापक उसके कार्य को निम्नलिखित में से किस प्रकार दर्ज करेगा कि उसका जो उत्तर है वो किस लेवल का उत्तर हुआ। वो पहला है बालक अच्छी तरह से उत्तर का पता लगा सकता है, बिल्कुल सही बात है, लेकिन उसकी अभिव्यक्ति खराब है, यानी उसको जो रिप्रेजेंट रिप्रेजेंट कर, कर रहा है वो क्या है, गलत है। बालक देखने और विश्लेषण करने में अच्छा है, यानी क्वेश्चन को देखना, उसका अच्छा से विश्लेषण करना, एनालिटिक्स करना वो अच्छा है, और उसकी समस्या समाधान की योग्यता प्रशंसनीय है, लेकिन उनकी लिखित अभिव्यक्ति अच्छी नहीं है। अब दोस्तों ध्यान रखिएगा, अभिव्यक्ति खराब है और लिखित अभिव्यक्ति अच्छी नहीं है। देखिए अभिव्यक्ति मतलब है कि वो बोल दिया तो कम से कम बो, बोल तो दिया, और जबकि यहाँ मैथ है तो मैथ में क्या है कि आपको बोलने से अधिक लिखने का भी अच्छा ज्ञान होना चाहिए कि आप कैसे उसको अच्छे से रिप्रेजेंट करेंगे। तो ऑप्शन ए और बी में ज़्यादा अच्छा दोस्तों कौन बी हो गया। अब आगे बोलता है कि बालक ने सही विधि को नहीं अपनाया तो गलत है। बालक सभी आवश्यक चरणों को लिखने में अयोग्य है, ये भी गलत है, क्योंकि उसने उत्तर सही दिया तो दोनों ऑप्शन सी और डी तो वैसे भी कट जाएगा। दोस्तों इसका सही उत्तर होना चाहिए ऑप्शन नंबर बी। आप बताएं कि आपका उत्तर इसमें से क्या रहा था। दोस्तों आप लोग जब कमेंट करते हैं तो क्वेश्चन नंबर आप काउंट करते रहिएगा, क्वेश्चन नंबर लिख के बोलिएगा इस, इसका सी है, इसका बी, ताकि हम समझ पाए कि आपका उत्तर कैसे आ रहा है। अब दोस्तों आपके सामने देखिए अगला सवाल है। आज हम लोग बहुत अच्छा से क्वेश्चन कर रहे हैं और आप, आपको थकना नहीं है। हम प्रयास कर रहे हैं कि थोड़ा इंटरेस्टिंग टाइप से आपको एग्जाम्पल दें, थोड़ा सा रुचिकर बनाएं ताकि आप अच्छे से सुने चीज़ों को, क्योंकि सुनना बहुत ज़रूरी है पेडागोजी क्लास में। एक अच्छा अच्छा गणितज्ञ होने के लिए डैश ज़रूरी है। कहता अधिकतर सूत्रों को याद करना, बहुत जल्दी सवालों को हल करना, सभी अवधारणाओं को समझना, लागू करना और उनमें संबंध बनाना, सवालों के उत्तर देने की देने की तकनीक में निपुणता। दोस्तों आप एक बात याद रखिएगा, देखिए गणित के अध्यापक या शिक्षक होने नाते मैं आपको एक चीज़ कह सकता हूँ कि टीचर मैथ का अच्छा वो नहीं है जो बहुत क्विक उत्तर दे दे रहा है, ये ध्यान रखिएगा। मैथ का सही या अच्छा टीचर वो है जो आपको बहुत अच्छे से बेसिक को समझाता है, बहुत अच्छे से आपका जो अवधारणाओं है, अवधारणाओं के जो समझ है उसको बनाता है, और अभी जो समझा रहा है अवधारणा उसके उसके आधार पर आने वाले जो क्लासेस हैं, आने वाले जो कक्षाओं में जो बालक पढ़ेगा उसको जोड़ पाने में सक्षम है।
कभी कभी आप देखते हैं कि पहले के पढ़े हुए अवधारणा को आप नेक्स्ट क्लास में, कभी बड़े क्लास में भी यूज होते हुए देखते हैं। तो ये जोड़ने की जो क्षमता है ये एक अच्छे टीचर में होना चाहिए। दोस्तों इसका सही उत्तर क्या होना चाहिए बताइए आप लोग। इसका सही उत्तर होना चाहिए ऑप्शन नंबर सी होना चाहिए। तो दोस्तों उम्मीद है कि आप लोग को क्लास बहुत अच्छा लगा होगा, सेशन पसंद आया होगा। और अगर आपको पसंद आया तो आप दोस्तों लाइक जरूर करिए। और भाई अगर आप यहाँ तक देख लिए हैं तो आपको अच्छा लगा होगा, होप आप हमको ये उम्मीद है, तो आप लोग जो है लाइक जरूर करिएगा और अगर पसंद आए तो आप आप शेयर जरूर करिएगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में ऐसे ही इंटरेस्टिंग तरीके से और बेहतरीन तरीके से क्वेश्चन को सॉल्व करते हुए। जय हिंद, पढ़ते रहिए।